किसान भाइयों, धान की फसल के लिए ग्रोथ प्रमोटर की बात करें तो मार्केट में कई कंपनियों के ग्रोथ प्रमोटर आते हैं। धान में कल्लों को बढ़ाने, फसल की जड़ों को मजबूती देने और धान में ज़्यादा टेलरिंग के लिए किसान भाई धान में ग्रोथ प्रमोटर का प्रयोग करते हैं। इस वीडियो में आगे हम बात करेंगे कि धान की फसल में हमें कौन सा ग्रोथ प्रमोटर देना चाहिए, धान में ग्रोथ प्रमोटर का प्रयोग करने का सही समय कौन सा होता है, धान में ग्रोथ प्रमोटर डालने से क्या क्या फ़ायदे होते हैं और हमें किस प्रकार से इसका प्रयोग करना चाहिए। इस वीडियो को आखिर तक देखिए। जो किसान हमारे चैनल पर नए हो, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, जिससे आगे भी आपको हमारी हर एक नए वीडियो की जानकारी मिलती रहे। किसान भाइयों, धान की रोपाई होने के बाद जब हमारी फसल 20-22 दिन के आसपास हो जाती है, इस समय धान में नए नए कल्लों का निर्माण शुरू हो जाता है। किसान भाई धान में ग्रोथ प्रमोटर का प्रयोग इसलिए करते हैं कि ग्रोथ प्रमोटर डालने से पौधे की अच्छी ग्रोथ बढ़वार हो सके, पौधे में नए से नए कल्लों का निर्माण हो सके, पौधे की जड़ों में पोषक तत्वों की पूर्ति हो पाए, जिससे पौधे में ज़्यादा से ज़्यादा फुटाव देखने को मिले। किसान भाइयों, ग्रोथ प्रमोटर देने के सही समय की बात करें तो धान रोपाई से लगभग 10 दिन से लेकर आप 30 से 35 दिन के बीच में आप ग्रोथ प्रमोटर का प्रयोग कर लें, क्योंकि इस समय धान में फुटाव का समय होता है और ग्रोथ प्रमोटर की सबसे ज़्यादा ज़रूरत फुटाव के समय ही होती है। तो आप रोपाई से 30-35 दिनों के मध्य ग्रोथ प्रमोटर का प्रयोग कर सकते हैं। किसान भाइयों, मार्केट में कई प्रकार के ग्रोथ प्रमोटर मिलते हैं। लगभग सभी प्रकार के ग्रोथ प्रमोटर का रिजल्ट किसानों को अच्छा मिल जाता है। लेकिन अगर आप सागरिका दानेदार या सागरिका में भी अलग-अलग आता है, जैसे कि सागरिका गोल्ड आपको मिल जाती है, अगर आप सागरिका का प्रयोग करेंगे तो इसके रिजल्ट आपको काफ़ी अच्छे मिलेंगे। तो चलिए बात करते हैं कि सागरिका में आपको किस प्रकार से सागरिका का प्रयोग करना चाहिए। तो सागरिका में आपको सागरिका जेडेक्स के फॉर्म में मिलती है, इसके अलावा सागरिका गोल्ड के नाम से भी आती है। दोनों में कुछ ज़्यादा अंतर नहीं है, आपको अपने क्षेत्र के अनुसार इनका प्रयोग करना है, क्योंकि सागरिका की कीमत थोड़ी कम होती है और सागरिका जो गोल्ड के फॉर्म में आती है उसकी थोड़ी कीमत ज़्यादा होती है। दोनों के रिजल्ट में ज़्यादा फ़र्क नहीं होता है। अगर आप धान में ग्रोथ प्रमोटर दे रहे हैं तो सागरिका जेडेक्स का प्रयोग आप कर सकते हैं, जो दानेदार फॉर्म में आपको मिलती है। इसके 10 के जी पैक की कीमत लगभग 400 से साढ़े चार सौ रुपये के आसपास मिल जाती है। अब बात करते हैं प्रति एकड़ मात्रा की, तो एक एकड़ में लगभग आपको 8 से 10 किलोग्राम सागरिका दानेदार का प्रयोग करना चाहिए। आप चाहे तो यूरिया के साथ मिलाकर भी इसे दे सकते हैं या अन्य खादों के साथ भी मिला सकते हैं या डायरेक्ट खेत में भी इसे दे सकते हैं। किसान भाइयों, धान में ग्रोथ प्रमोटर की जब भी बात आई तो आप सागरिका का ही चयन करें, क्योंकि इसके लगातार किसानों को अच्छे रिजल्ट मिल रहे हैं। ये समुद्री शैवालों से निर्मित जैविक प्रोडक्ट है, जिससे खेत में मिट्टी में पोषक तत्वों की पूर्ति होती है, धान की जड़ें मजबूत होती है, नए से नए कल्लों का निर्माण होता रहता है। तो आप इस प्रकार से धान में ग्रोथ प्रमोटर दे सकते हैं। किसान भाइयों, आप कौन सा ग्रोथ प्रमोटर उपयोग में लाते हैं कमेंट अवश्य करें, इस वीडियो को शेयर करें। धन्यवाद।